Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हमारा Ratio and Proportion में नेक्स्ट टाइप है जो कि आय और व्यय पर आधारित प्रश्नों को आज हमने लिया है। यहाँ पर हम दो टाइप के प्रश्नों को देखेंगे जहां पर व्यक्ति की समान बचत होगी और व्यक्ति की अलग-अलग सेविंग होगी। अब सबसे पहले हमें एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पे ये सीखनी है कि आय के लिए कोई भी व्यक्ति सबसे पहले आय प्राप्त करता है, उसके बाद उसको खर्च करता है, तब जाकर उसकी बचत होती है, सेविंग होती है। तो ये कोई स्पेशल फार्मूला नहीं है, बस ये एक बात है, एक लॉजिक है कि सबसे पहले इनकम होगी, उसमें से हम खर्च करेंगे, तब हमारे पास सेविंग होगी। या यूं कहें कि आय में से यदि हम सेविंग को निकाल देते हैं तो हमारे पास क्या बच जाता है, खर्च बच जाता है। ये जो आज का टाइप है इसको मैं बहुत ही शानदार तरीके से आपको बताने वाला हूं। यहाँ पे एक बार हम इसको एक्सप्लेन करेंगे प्रॉपर तरीके से, उसके बाद अगर ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है तो हम इसको विद इन सेकंडों में कैसे हल करेंगे, दोनों ही तरीके मैं आपको आज दिखाने वाला हूं। आइए देखते हैं पहले इसको डिटेल में। देखिए डिटेल यह है कि ए और व्यक्ति, ए और बी दो व्यक्ति हैं जिनकी आय का अनुपात कितना कितना है, चार अनुपात पांच है और उनके खर्च का अनुपात कितना है, तीन अनुपात चार है। यदि प्रत्येक की बचत तीन सौ रुपए की हो तो उनकी आय ज्ञात कीजिए। यानी अब यहां पर देखिए याद क्या रखना है, सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि उनकी बचत समान है। क्या है, उनकी सेविंग जो है वो समान है। जब भी ऐसा क्वेश्चन होगा समान वाला तो पहले तो हम इसको डिटेल में देख लेते हैं, उसके बाद इसके शॉर्टकट की बात करेंगे। यानी आपसे क्या पूछा है कि उनकी आय क्या होगी। यदि मान लीजिए उनकी आय का जो अनुपात दे रखा है, कितना दे रखा है, फोर इज टू फाइव, तो हमने इसको अगर x के रूप में मान लिया तो क्या हो जाएगा, फोर एक्स और फाइव एक्स। करना क्या है यहां पर, जो भी क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है, आय पूछिए तो आय को x मान लिया। यदि आय में से हम सेविंग को निकाल देते हैं, सेविंग को अगर हमने निकाल दिया, प्रत्येक की तीन सौ रुपए की बचत है, तो कितना बच गया, खर्च तीन अनुपात चार के अनुपात में बच जाता है। बस ये हमारे पास इक्वेशन बन गई, इसको हमें हल करना है, आंसर हमारे पास आ जाएगा। क्रॉस मल्टीप्लाई करी, चार चौक सोलह एक्स माइनस चार तिया बारह सौ इज इक्वल टू पांच तिया पंद्रह एक्स माइनस तीन तिया नौ सौ। एक्स एक्स की वैल्यू एक तरफ, ये पंद्रह इधर आएगा, कितना बचेगा, सोलह एक्स माइनस पंद्रह x is equal to minus के नौ सौ और प्लस के बारह सौ।
X बराबर कितना आ गया, 1200 में से 900 गया तो 300। X की वैल्यू कितनी आ गई, 300। अब यहां से हमसे क्या पूछा है, उनकी आय ज्ञात कीजिए। देखिए ए की आय कितनी है 4x और बी की आय कितनी है 5x। 4 में अगर इसकी मल्टीप्लाई कर दीजिए, जो हमारे पास x की वैल्यू आई है तो कितने आ गए बारह सौ रुपए, और 5 में अगर इसकी मल्टीप्लाई कर दीजिए कितने आ गए पंद्रह सौ रुपए। तो उन दोनों व्यक्तियों की आय कितनी हो गई बारह सौ और पंद्रह सौ, बारह सौ और पंद्रह सौ। ये हमारा डिटेल का है, डिटेल का मेथड है। अगर हम इस क्वेश्चन को x मान के करेंगे तो किस तरीके से करेंगे, और यदि क्वेश्चन को हमें उड़ाना हो, डायरेक्ट करना हो तो हम कैसे करेंगे, आइए अब उसको भी देख लेते हैं। देखिए इनकम, देखिए इनकम का रेशियो क्या है, कितना दे रखा है फोर इज टू फाइव, और एक्सपेंडिचर खर्च का रेशियो क्या है थ्री इज टू फोर। अगर हम आय में से खर्च को निकाल दें तो क्या बचेगा, सेविंग बचेगी। अगर हम यहां से इसको निकाल दें तो क्या बचेगी, सेविंग बचेगी। अब देखिए क्या करना है, चार में से तीन गया एक और पांच में से चार गया एक। क्वेश्चन भी ये कह रहा है कि यदि प्रत्येक की बचत इक्वल हो, समान हो 300, तो रेशियो में भी हमने यहां पर इक्वल करा है। तो एक बराबर क्या आ गया, ये आपके क्वेश्चन में दे रखा है, एक की वैल्यू 300 दे रखी है क्वेश्चन में। आपसे पूछा क्या है इनकम, तो चार की वैल्यू, वैल्यू कितनी हो गई 300 गुणा चार कितनी हो गई 1200, और बी की वैल्यू कितनी हो गई 300 गुणा पांच 1500। तो इस तरीके से आप क्वेश्चन को डायरेक्ट निकाल सकते हैं। यदि क्वेश्चन में रेशियो समान नहीं आएगा तो आपका आंसर गलत आएगा। यदि क्वेश्चन कह रहा है कि बचत समान है तो ये वाली ये वाली वैल्यू जो है उनकी सेविंग की वैल्यू भी इक्वल आनी चाहिए। अगर किसी वजह से इक्वल नहीं आती है तो इन्हीं रेशियो को बराबर करेंगे। इसके बारे में और आगे डिटेल में क्वेश्चन देखेंगे तब बिल्कुल डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आइए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा कि ए और बी की आय का अनुपात, ए और बी की अगर हम इनकी इनकम की बात करें, इनकम कितनी है छह रेशियो सिक्स इज टू फाइव, और एक्सपेंडिचर कितना है इनका ए और बी का फोर इज टू थ्री।
अगर हम इनकम में से एक्सपेंडिचर को घटा देंगे तो क्या आ जाएगा हमारे पास निकलकर? सेविंग। सेविंग कितनी आएगी? छह में से चार गया दो और पांच में से तीन गया दो। ये वाला जो रेशियो है सेविंग का, अगर क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि प्रत्येक की इक्वल बचत हो, समान बचत हो, तो ये भी रेशियो आपका समान आना चाहिए इस तरीके से। अगर समान नहीं आता है तो हम उसको समान लाने का प्रयास करेंगे। अब देखिए क्या है, दो बराबर कितना है? चार सौ। तो यहां से एक की वैल्यू, एक की कितनी आ गई? दो सौ। दो बराबर चार सौ, तो एक की वैल्यू कितनी हो गई? दो सौ। अब पूछा क्या है, उनकी मासिक आय याद कीजिए। यहां मासिक आय जो है सिंगल दे रखी है, इसका मतलब यह है कि एडिशन दे रखा होगा। तो एक बराबर दो सौ है तो छह बराबर कितना हो गया? छह गुणा दो सौ यानी बारह सौ हो गया। ये किसकी आय हो गई? एक ही। और दूसरा क्या दे रखा है? पांच। पांच बराबर पांच गुणा दो सौ कितनी हो गई? एक हजार। इन दोनों को जोड़ दिया, कितनी हो गई? बाईस सौ। तो इन दोनों की मिलाकर आय कितनी हो गई? बाईस सौ हो गई। क्वेश्चन को सीधे उड़ाना सीखना है। क्वेश्चन इतना इजी है, बस इसको डिटेल में जाने के एक बार देखना है कि अच्छा अगर हम इसको एक्स मान के करते तो कैसे करते, लेकिन अगर एक्स की जरूरत नहीं है, सीधे क्वेश्चन एग्जाम में आ गया तो सीधे इसको उड़ा देंगे। अब हम बात करेंगे कि यदि क्वेश्चन में ये रेशियो समान नहीं आए तो क्या करेंगे। आइए इसके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या है आपका, ए और बी की आय का अनुपात यानी इनकम का अनुपात कितना दे रखा है? थ्री रेशियो टू, और एक्सपेंडिचर का रेशियो कितना दे रखा है? फाइव इज टू थ्री। अच्छा एक चीज देखिए, अब यहां पे अगर हम इनकम की बात कर रहे हैं तो इनकम तीन है, खर्च पांच है, तो ये लॉजिक तो लगेगा ही नहीं ऐसे, भाई तीन में से पांच जाएगा ही नहीं। तो अब इसके लिए क्या करें, चलो मान लीजिए हम थोड़ी देर के लिए कि चलो चला जाता तो अंतर देखना था, तो मैंने इनका अंतर कितना आ गया, पांच में से तीन गया दो, और तीन में से एक गया, तीन में से दो गया तो एक। तो यानी इसका मतलब यह है कि ये लॉजिक हमारा यहां पर सही नहीं बैठ रहा है। अगर लॉजिक सही नहीं बैठ रहा है तो सही बैठाएंगे। देखिए कैसे बैठाना है। इनकम कितनी दे रखी है ए और बी की, कितना है three ratio two, three two two, और एक्सपेंडिचर कितना दे रखा है फाइव इस टू थ्री। अब एक चीज यहाँ पर महत्वपूर्ण बात समझनी क्या है, इनका अंतर देखिए एक का है, इनका अंतर देखिए दो का है। तो ये जो अंतर है, इनके अंतर को इक्वल करने के लिए आप क्या करो कि इसकी मल्टीप्लाई इसमें कर दो। देखिए क्या आएगा, तीन दूनी छह और दो दूनी चार, और ये ऐसे का ऐसे ही। अब आप अंतर देखिए, इनका अंतर इक्वल है, इनका भी अंतर इक्वल है। यहां कितने का अंतर है, दो का, तो यहां भी तो दो का अंतर आ गया। अगर इक्वल अंतर नहीं है तो हम उससे सबसे पहले बराबर कर लेंगे। ये हमारी क्या थी, इनकम थी, ये हमारा एक्सपेंडिचर था, तो निकल कर क्या आएगी, सेविंग आएगी। सेविंग कितनी आएगी, छह में से पांच गया एक और चार में से तीन गया एक, इक्वल हो गई। जब ये इक्वल हो गई तो यहां पर अब कुछ करने के लिए नहीं बचा। तो क्या कह रहे हैं, यदि प्रत्येक दो सौ रुपए की बचत करता हो तो एक बराबर दो सौ, पूछा क्या है क्वेश्चन में, तो एक ही आय ज्ञात कीजिए, ए का रेशियो कितना हो गया छह, तो एक बराबर दो सौ, छह बराबर बारह सौ। देखिए बारह सौ रुपए। तो इस तरीके से अगर समान बचत वाला क्वेश्चन है तो सीधे क्वेश्चन को उड़ा देना है, कुछ भी एक्स मानने की जरूरत नहीं है। अब हम बात करेंगे यदि यहां से क्वेश्चन आता है कि उनकी बचत अलग-अलग हो। देखिए क्या कह रहा है, दो व्यक्तियों की बचत जो है अलग-अलग है, अलग है, तो जब अलग का क्वेश्चन आएगा तो हमें जो हमारा प्रॉपर तरीका है उसी तरीके से करना है। क्या है, दो व्यक्ति हैं जिनकी आय का अनुपात कितना कितना है, सुरेश और दीपक, जिनके इनकम का अनुपात क्या है, जिनके इनकम का अनुपात तीन अनुपात पांच है और उनकी बचत छह सौ रुपए और चौदह सौ रुपए है, और खर्च का एक्सपेंडिचर का रेशियो कितना कितना दे रखा है, दो अनुपात तीन है। तो उनका खर्च ज्ञात कीजिए। यहां पे क्या कह रहा है, खर्च ज्ञात कीजिए। देखिए दो बात है मेन यहां पर सीखने वाली, उनकी बचत अलग कर दिया और यहां पर उन्होंने खर्च को पूछ लिया। जब खर्च पूछा गया है तो हम उसकी वैल्यू को x मानेंगे। देखिए जो पूछा जाएगा उसको x मानिए, तो ये कितना हो जाएगा टू एक्स और थ्री एक्स। खर्च में हमने क्या बचत की उसको अगर हम जोड़ देंगे तो हमारे पास इनकम निकल कर आ जाएगी। इनकम का रेशियो कितना है, तीन अनुपात पांच, मल्टीप्लाई कर दीजिए, पांच दूनी दस एक्स प्लस छह पंजे तीस, तीन हजार equal to nine x plus चौदह तिया बयालीस।
ये इधर आएगा तो कितना हो जाएगा, बयालीस सौ माइनस तीन हजार। एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, बारह सौ। एक्स की वैल्यू बारह सौ आ गई, जो आपसे पूछा है वहीं से सीधे निकाल दीजिए बारह सौ। आंसर क्या आया इसका, बारह दूनी चौबीस सौ। सुरेश का खर्च कितना है, चौबीस सौ, और दीपक का खर्च कितना हो गया, बारह तिया छत्तीस सौ। पहला वाला ऑप्शन चौबीस सौ और छत्तीस सौ। याद क्या रखना है यहां पर कि यदि क्वेश्चन में अलग अलग बचत है तो हम क्वेश्चन को एक्स मान के करेंगे। यहां पर हमें डिटेल की आवश्यकता है क्योंकि यहां पर रेशियो जो है उनकी सेविंग का रेशियो भी अलग अलग आएगा, तो यहां से क्वेश्चन गलत हो जाएगा उस तरीके से अगर हम इसको शॉर्ट ट्रिक से करेंगे। और डिटेल से हमें, जब हमें डिटेल आती है तो शॉर्ट ट्रिक तो हम बहुत आसानी से कर ही लेंगे। तो I hope, उम्मीद करते हैं कि आपको ये वाला टाइप बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। यदि आपको ये टाइप पसंद आया हो, अगर आप चैनल पर नए हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलना। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट टाइप के साथ नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।